बरसात के बाद के शुद्ध जल को बचाया जा सके, इसको लेकर भारत सरकार के जल मंत्रालय के आह्वान पर नेहरू युवा केंद्र द्वारा Moradabad में इन दिनों कैच द रेन अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत पिछले एक महीने से नेहरू युवा केंद्र के अधिकारी और कर्मचारी जनपद के गांव-गांव में जाकर लोगों को वर्षा जल को संग्रहित करने के प्रति जागरूक कर रहे हैं। साथ ही प्रचार प्रसार के विभिन्न माध्यमों के साथ ही आधुनिक सुविधाओं से लैस एक बस में लगे LED TV के जरिए हर रोज ग्रामीण क्षेत्रों में ले जाकर ग्रामीणों को ये बता रहे हैं कि जल प्रकृति के द्वारा दिए गए उपहारों में से सबसे अनमोल उपहार है, जिसके बिना जीवन मुश्किल है। वर्षा जल का अंधाधुंध दोहन दूषित ना करें, इसको बचाएं, क्योंकि बचेगा जल तभी सुरक्षित रहेगा कल। इतना ही नहीं, ग्रामीणों को वर्षा शुद्ध जल को बचाने के लिए संकल्प भी दिलवा रहे हैं।
सर, ये अभियान चल रहा है पानी बचाने को लेकर, कैच द रेन अभियान। तो इस अभियान में नेहरू युवा केंद्र के तत्वाधान में जो चलाया जा रहा है, इसमें यह बताया जा रहा है कि पानी को हमें क्यों बचाना चाहिए और हमारे जीवन में आने वाले समय में पानी का क्या महत्व है।
तो आप लोगों को कुछ फिल्म वगैरह भी दिखाई गई यहाँ पे बस के बाद?
जी सर, इसमें 15 मिनट का एक वीडियो चल रहा है जिसमें विस्तार से हमें बताया जा रहा है कि हमें पानी का क्यों बचा कर रखना चाहिए और पानी का क्या महत्व है।
इस बस के माध्यम से मुझको सीखने को मिला कि जल को कैसे संरक्षित किया जाए और जो बारिश का पानी होता है उसे कैसे संग्रहित कर सकते हैं हम लोग। जैसे कि बारिश आती है तो उसको हम कैसे किसी टब या एक किसी बर्तन को लेकर रख दें और उसको संरक्षित करके अपना अच्छा बचा सकते हैं जल को। और उसके माध्यम से हम अपने जो घर में टैप वगैरह होते हैं उनको ना खोलकर अपना थोड़ा सा ही यूज़ करें और जो टब होते हैं दो टब की जगह एक टब का यूज़ करें। और पानी जो टंकी जो होती है उसका नल खुला रहता है तो उसको ना खोलकर अपना ठीक से जल का प्रयोग करें।
सर, इससे सीखने के लिए हमें बहुत कुछ है। जल के बिना तो पहली बात जीवन नहीं है, जल है तो जीवन है। और जल बचाने के लिए ही हम गांव-गांव में बस के द्वारा गांव वालों को जागरूक कर रहे हैं कि
आज आपके गांव में पहुंची है, क्या कुछ दिखाया गया है इसमें?
सर जल के बारे में बताया गया है, कैच द रेन, वर्षा के जल को हम कैसे संग्रहित कर सकते हैं, उसके बारे में सभी को बताया जा रहा है कि आप कम से कम पानी का यूज करें, जितना हमें इस्तेमाल करना है वो ही करें, फालतू में हम पानी को इधर उधर ना बखेरें।
वहीं नेहरू युवा केंद्र के जिलाधिकारी अंकित कुमार गौड़ ने जल संरक्षण को लेकर सरकार के द्वारा कैच द रेन अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत 100 से अधिक गांवों में जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया जा चुका है। उन्हें उम्मीद है कि जागरूकता कार्यक्रम के माध्यम से जनपद के डार्क जोन में आने वाले 4 ब्लॉक में जरूर सुधार आएगा और वो लोग वर्षा के जल का संरक्षण भी करेंगे।
नेहरू युवा केंद्र संगठन को पूरे भारतवर्ष में एक अभियान मिला है जल शक्ति मंत्रालय से। इसका नाम है कैच the rain अभियान, कैच द रेन अभियान। इसके तहत एक अभियान चलाया जा रहा है कि पूरे इंडिया में जो वर्षा जल है, जो पानी, जो बरसात का पानी है, वो जहाँ है, खेतों का पानी खेतों में, छत का पानी छत पर, घर का पानी घर में, पानी को हमें संग्रहित करना है, रोकना है। तो यही कैच the rain अभियान पूरे इंडिया में चलाया जा रहा है, जिसके तहत हम Moradabad में गांव-गांव जाकर लोगों को जागरूक कर रहे हैं।
कितने गाँव में अब तक आप जा चुके हैं और कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है आपको?
जहाँ तक गांव में जाने की बात है तो पिछले लगभग 1 से 1.5 महीने से हमारा ये अभियान जोर शोर से चल रहा है। तो हमने 50 गाँवों का 4 ब्लॉकों में, जो हमारे Moradabad में 4 ब्लॉक हैं डार्क जोन में, Moradabad, दूसरा बिलारी, डिलारी और भगतपुर टांडा, इन ब्लॉकों के हमने लगभग इसमें 100 से ज़्यादा गाँवों का दौरा कर लिया है। और उन गाँवों में जाकर लोगों को शपथ कराना पानी के बारे में बचाने के लिए, उनको पम्फलेट वगैरह के जरिए समझाना, वॉल पेंटिंग करवाना। इसके बाद अब हम ये एक वीडियो कोच बस लेकर हम अपनी योजना लेकर चल रहे हैं। वीडियो कोच बस में हम गांव-गांव में लोगों को जाकर बस में बैठाकर वीडियो दिखा रहे हैं, पानी को बचाने के बारे में उनको बता रहे हैं। तो इस तरीके से जहाँ तक रही बात लोगों के रिस्पॉन्स की, तो लोगों का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिल रहा है। लोग ज़रूर इन बातों को जानकर समझकर कहीं ना कहीं उनको भी ये महसूस हो रहा है कि हाँ, आज पानी बचाने की ज़रूरत है। तो लोगों को देखकर लग रहा है कि बिल्कुल लोगों में जागरूकता बढ़ रही है। हालांकि अभी इस पर बहुत कुछ काम करना बाकी है, जिसके लिए हम तत्पर हैं।